Good morning class, welcome back to your video lectures. कैसे हैं आप सब? हम बात कर रहे हैं स्टैंडर्ड सेवेंथ के चैप्टर नाइन्थ की OBTAINING AND UTILISING FOOD। हमने खाना कहाँ से मिलता है, अलग अलग टाइप के न्यूट्रिशंस देख लेते हैं, ऑटोट्रॉफ्स, हेटरोट्रॉफ्स। हेटरोट्रॉफ्स में दो तीन अलग अलग टाइप के होते हैं, पैरासाइटिक, सेप्रोफाइटिक और होलोजोइक। होलोजोइक में पांच प्रोसेस होती है, वो हमने देख ली थी अलग अलग। उसके बाद हमने दो स्पेशल टाइप की न्यूट्रिशन भी देखी थी, सिम, आ, ये सिम्बायोसिस वाली, राइट, लाइकेंस वाली, एक दूसरे की मदद करके ज़िंदा रहते हैं। ये सब हमने देख लिया था। अब हम बात करेंगे ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम की। हमारे अंदर खाना कहाँ से जाता है, कैसे डाइजेस्ट होता है, कहाँ कहाँ से पास होता है, क्या क्या चीज़ उसके ऊपर काम करती है, पूरा खाना डाइजेस्ट कैसे होता है और वेस्ट कहाँ से निकलता है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम में। और उसके बाद एनिमल्स का भी शॉर्ट में देखेंगे, राइट। तो हमारी जो पूरी डाइजेस्टिव सिस्टम है, उस पूरी डाइजेस्टिव सिस्टम को एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं, राइट। यहाँ पर आपका फर्स्ट वर्ड है ब्लैक कलर का, alimentary canal. Let us follow the path taken by food as it travels down the alimentary canal. जब हम खाना मुंह में डालते हैं, वहाँ से लेके हमारी बॉडी में से जो वेस्ट निकलता है, उस पूरी, उस जो, जो पूरा रास्ता है मुंह से लेके हमारे शरीर से बाहर निकलने का, उस वेस्ट का, तो पूरे रास्ते को क्या बोला जाता है, एलिमेंट्री कैनाल बोला जाता है। उसकी ये डेफिनेशन दी हुई है ब्लैक कलर की लाइन में। The alimentary canal and some associated organs like the liver and pancreas compromise the digestive system. तो ये किसकी डेफिनेशन हुई? तो ये हुई डाइजेस्टिव सिस्टम की, कि भाई खाना जो पूरा रास्ता लेता है वो, उसके साथ साथ लीवर और पेनक्रियास जैसे ऑर्गन्स भी साथ में मिल जाते हैं, तो वो पूरी सिस्टम को क्या बोला जाता है, ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम बोला जाता है। एक एक करके हम वो सिस्टम देखते हैं कहाँ से स्टार्ट होता है। तो शुरुआत होती है मुंह से। तो मुंह में हम मुंह में खाना डालते हैं तो पहली प्रोसेस कौन सी होती है, खाना चबाने की। उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं मैस्टिकेशन, राइट। जो हम खाना खाने के टाइम चबाते हैं ना, उस प्रोसेस को बोलते हैं मैस्टिकेशन। अब खाना चबाता कौन है, दूसरा क्वेश्चन ये आता है, तो वो चबाते हैं टीथ। तो एडल्ट जो अठारह साल के ऊपर के हैं उन्हें बत्तीस दांत होते हैं, thirty two different kinds of teeth, thirty two types of teeth होते हैं, थर्टी टू टीथ होते हैं, टाइप्स चार होती है, राइट, वो हम आगे पढ़ेंगे। लेकिन जो बच्चे सात साल से कम की एज के होते हैं, childrens below the age of seven, उनके सिर्फ बीस दांत होते हैं। और वो बीस दांत कैसे होते हैं, मिल्क टीथ होते हैं, कि सात साल तक आप लगे दूध ना दांत से, सात साल तक कच्चे दांत होते हैं, जो सात साल के बाद गिर जाते हैं और धीरे धीरे नए दांत आने लगते हैं। They are called permanent teeth, right. उसके बाद वो जो दूसरी दांत टीथ आते हैं सात साल की उम्र के बाद, वो परमानेंट कहलाते हैं। और अगर वो भी गिर जाते हैं, कहीं पर आप गिर गए पंद्रह साल की उम्र में, अठारह साल की उम्र में, पच्चीस साल की उम्र में, अगर आप कहीं पर गिर गए और आपका दांत बाहर निकल गया तो फिर वो दांत कभी आएगा नहीं, आपको फिर वहाँ पर नकली दांत लगवाना पड़ेगा, राइट। दांत सिर्फ दो ही बार आते हैं, जब मिल्क टीथ टूट जाता है तब परमानेंट आते हैं, उसके बाद ख़त्म हो जाती है बात, राइट। तो at the age of seven और उससे पहले जो टीथ होते हैं वो मिल्क टीथ होते हैं, कितने होते हैं, ट्वेंटी इन नंबर्स। उसके बाद जब एडल्ट हो जाता है आदमी, एटीन प्लस हो जाता है, तो उसके टोटल टीथ थर्टी टू हो जाते हैं, राइट। अब इस थर्टी टू टीथ्स को फोर कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। आपको फिगर नाइन पॉइंट टेन में उसके नाम दिए गए हुए हैं। पहला है इंसीजर, दूसरा है कैनाइन, तीसरा है प्रीमोलार और चौथा है मोलार। चार टाइप के टीथ होते हैं, राइट, जो यहाँ पर आपको पूरा पैराग्राफ डिस्कशन में दिया हुआ है, तो वो देख लेते हैं। हमें चार अलग अलग टाइप के दांत होते हैं और सभी ये दांत का अलग अलग फंक्शन होता है, तो देख लेते हैं। तो front teeth in each row are called incisor. आगे के जो दांत होते हैं ना, ये वाले, यहाँ पे देखो ये एरो ड्रॉ किया हुआ है इंसीजर के नीचे, ये जो कितने दांत है ना, ऐसे करके एरो ड्रॉ किया हुआ कि कितने दांत इंसीजर होते हैं। तो ये जो इंसीजर होते हैं वो आगे के दांत होते हैं, ये खाना कट करने में हेल्प करते हैं, right. They help in cutting लिखा हुआ है, they help in cutting. So they are flat and blade like, वो फ्लैट होते हैं, चपटे होते हैं और ब्लेड लाइक होते हैं, राइट, थोड़े तीखे और नोकीले होते हैं क्योंकि उन्हें खाना कट करना होता है, राइट। उसके बाद on the either side of incisor there are canines. अब देखो ये इंसीजर है, इसके एक ये इंसीजर है, इसके एक बाजू में कैनाइन, इसके एक बाजू में कैनाइन, दो दांत हो गए, तो ये नीचे का जबड़ा है। ऐसे ही इसके ऊपर एक जबड़ा होगा, तो यहाँ भी एक कैनाइन, यहाँ भी एक कैनाइन, सो टोटल कितने हो गए, फोर, राइट। यहीं पर हमको दिया हुआ है कि फोर, ये ब्रैकेट में लिखा है कैनाइन के बाजू में। On the either side of incisor there are canines, four in all, they are pointed and helping tearing the food. वो खाना फाड़ने में काम करते हैं, टीयर करने में काम आते हैं। आगे के जो ये दांत है वो खाना कट करने में काम आते हैं। ये जो चार दांत है ऊपर नोकीले, दो ऊपर दो नीचे, वो खाना फाड़ने में काम आता है, राइट, टीयरिंग द फूड. अब कैनाइन के बाजू में there are two premolars, in other words there are eight premolars. अब देखो इसके बाजू में दो प्रीमोलार यहाँ पे और दो यहाँ पे, दो दो चार, चार नीचे है तो उतने ही चार ऊपर होंगे, तो टोटल कितने हो गए, एट। तो एट प्रीमोलार्स है हमारे पास। अब इनका जो बेस है, इनका जो एरिया है वो थोड़ा बड़ा है, तो खाना वहाँ पर ग्राइंड होता है। ग्राइंड मतलब पीसता है अच्छे से। हम जब दांतों के बीच खाना चबाते हैं तो उसका पूरा क्रशिंग हो जाता है, राइट, ग्राइंडिंग बोलते हैं उसको, पूरा पीस देते हैं उसको खाना। तभी तो आपको बोला जाता है कि खाना जितना हो सके उतना ज़्यादा चबाना चाहिए, राइट, क्योंकि उतना आपका बॉडी डाइजेस्ट करने में कम टाइम लेगा और अच्छे से डाइजेस्ट होगा। अगर आप किसी चीज़ को चबाओगे नहीं तो वो आपकी बॉडी में से ऐसे ही पूरा का पूरा वेस्ट के रूप में निकल जाएगा, राइट। तो ये हो गई प्री मोलार्स की बात। प्री मोलार्स के बाद आते हैं मोलार्स। तो there are Next to pre molars are the molars, वो सबसे बड़े दांत होते हैं बेस के रूप में, राइट। उनका एक दांत का बेस बड़ा बड़ा होता है, तो यहाँ पर जो खाना आता है वो ज़्यादा और ग्राइंड होता है, राइट। क्या होता है, और अच्छे से पीसता है। अब ये क्या होता है, there are three three molars, last line लिखिए, there are three molars on each half and upper lower jaws. अब तीन यहाँ पे, तीन यहाँ पे, छः, छः और छः बारह हो गए। तो पूरे मुंह में प्री ये जो होते हैं मोलार वो कितने होते हैं, बारह। ये कितने होते हैं, आठ। ये कितने होते हैं, चार। बाकी जितने बचे वो उसके क्या होंगे, इंसीजर होंगे, राइट। आठ और बीस चौबीस, चौबीस बत्तीस में कितने बचे, आठ बचे। तो नीचे के चार और ऊपर के चार क्या हो जाएंगे, इंसीजर्स हो जाएंगे, राइट। तो ये था हमारे चार अलग अलग टीथ सेट्स का फॉर्मेशन। हमारे पास चार टाइप्स है। इंसीजर है जो आगे के फ्लैट लाइक होते हैं, हर इंसीजर के बाजू में एक एक कैनाइन होता है, मतलब ऊपर नीचे करके चार होता है, वो खाना फाड़ता है। आगे के जो इंसीजर होते हैं वो कट करते हैं, और फिर प्री मोलार जो आठ होते हैं और मोलार जो बारह होते हैं वो क्या करते हैं, खाने को अच्छे से ग्राइंड करते हैं, राइट। ये हो गई हमारी टीथ्स की बात। अब उसके बाद एक और चीज़ मुंह के अंदर होती है जिसका नाम है टंग, हमारी जीभ, हमारी ज़ुबान, राइट। वो क्या करती है, तो हमें पता है कि एक ही ऐसा ऑर्गन है हमारी बॉडी में टंग, जिसके पास हड्डी नहीं है, राइट, पूरा का पूरा मस्कुलर है। तो मस्कुलर ऑर्गन है जो हमारे मुंह के निचले भाग में लगा हुआ है, राइट, फ्लोर के साथ चिपका हुआ है। अब टंग का काम क्या है मेन, जब खाना हम लोग खा रहे होते हैं तो, तो खाना हमारे मुंह में चारों तरफ घुमाना, ताकि हर एक खाना जो है हम जो खा रहे हैं वो हर एक दांत के नीचे आ सके, अच्छे से उसको हम काट सके, अच्छे से उसको फाड़ सके, अच्छे से उसको चबा सके, राइट, अच्छे से उसको हम च्यू कर सके। तो टंग का काम ये होता है हमारे मुंह में जो है वो खाना सर्कुलेट करना। इसके अलावा खाने का एक और दो और काम है, एक बोलना, हम जो बोलते हैं वो किसकी मदद से बोलते हैं, ज़ुबान की मदद से बोलते हैं। कभी आपकी जीभ पकड़ कर बोलने की ट्राई करना, आप क्लियरली बोल नहीं पाओगे, तो ये उसका एक और फंक्शन है। और तीसरा फंक्शन है ज़ुबान का टेस्ट करना, राइट, वो भी एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन है। सिर्फ खाना घुमाता नहीं है, राइट। हम जब खाते हैं तो हमें तीखा लगता है, हमें खारा लगता है, हमें खट्टा लगता है, हमें कड़वा लगता है। तो ये सारे टेस्ट किसकी वजह से है, दांत की वजह से नहीं है, ना ही गाल की वजह से होते हैं, that is because of tongue. तो तीन मेन फंक्शंस है टंग के, खाना सर्कुलेट करना, बोलने में मदद करना और टेस्ट करना। तो हमारे जो टेस्ट बड होते हैं वो इस तरह से हमारे टंग के ऊपर सेट होते हैं। हमारी टंग का जो आगे का हिस्सा होता है या जो येलो पार्ट दिख रहा है वो स्वीट चीज़ें टेस्ट करने में एक्सपर्ट होता है। तो जब हम कोई मीठी चीज़ खाते हैं तो वो किससे पता चलता है, हमारे टंग की आगे की टिप से।
उसके बाद का ऊपर का जो एरिया है, वो एरिया जो ये रेड कलर का है, वो हमें दिखाता है सॉल्टी। मतलब अगर कोई चीज़ खारी हमने खा ली है, नमक वाली, ज़्यादा नमक वाली सॉल्टी चीज़ खा ली है तो इनकी मदद से हमें पता चलता है कि ये एरिया है जो सॉल्टी टेस्ट को पता लगाता है। उसके बाद जो ये जो वाइट कलर का एरिया है, they work for sour. Sour मतलब खट्टा। जब हम किसी खट्टी चीज़ को खाते हैं तो ये एरिया काम करता है। और जो लास्ट का एरिया है जहाँ पर ज़ुबान ख़त्म होती है, वो एरिया ख़त्म टेस्ट करता है कड़वी चीज़ों को। जब हम दवाई खाते हैं, करेला खाते हैं, राइट, तो वो जो कड़वा स्वाद आता है वो टंग के पिछले हिस्से की वजह से आता है, राइट, कि वो पता लगाता है कि ये चीज़ कैसी है, कड़वी है। तो ये थी आपकी टंग। अब खाना च्यू भी हो गया है और टंग ने उसको सर्कुलेट भी कर दिया है। अब क्या होता है वो देखते हैं। तो खाने के साथ साथ हमारी बॉडी में अलग अलग ग्लैंड्स होते हैं, राइट। फिगर नंबर 9.14 यहाँ पर जो है ये सारे ऑर्गन्स जो है, mouth, salivary gland, oesophagus, liver, ये सारे जो नाम लिखे हैं ना, ये सारे के सारे आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के ऑर्गन्स है। हर एक का थोड़ा थोड़ा योगदान है आपके खाने को डाइजेस्ट करने में। तो उसमें सबसे पहला योगदान किसका आता है? माउथ का, क्योंकि दांत और जुबान दोनों उसी के पास है। मुंह में अंदर जाएगा और खाना चबा, हम चबाएंगे तभी क्या होगा, खाना का डाइजेस्टिव सिस्टम स्टार्ट होगा। माउथ में जब खाना चबाया जाता है तो उसके साथ साथ एक और काम करता है, एक और ग्लैंड काम करती है जिसका नाम है सलाइवरी ग्लैंड, राइट। ये सलाइवरी ग्लैंड क्या करती है? सलाइवा बनाती है। सलाइवा किसको बोलते हैं? हमारे थूक को, राइट। जब हम खाते हैं तो हमारे बॉडी में क्या बनता है? थूक बनता है। वो जब हम खाना खाते हैं और चबाते हैं तो वो खाना उसके साथ मिक्स हो जाता है, किसके साथ? सलाइवा के साथ। वो क्या है? थूक बनाता है, राइट। अब ये सलाइवरी ग्लैंड्स जो है वो सिर्फ खाना खाने के टाइम पे थूक नहीं बनाता है। जब आप अपनी मनपसंद चीज़ को देखते हो, जब आपको कोई चीज़ पसंद आती है खाने के लिए, आपको वो चीज़ सामने मिल जाए तो आपके मुंह में ऑटोमेटिक पानी आने लगता है, राइट। वो पानी क्या होता है? थूक होता है। तो सलाइवरी ग्लैंड्स तब भी सलाइवेट करती है जब आप अपने अच्छे या मनपसंद खाने को देखते हो, राइट। अब ये सलाइवा हमारे खाने में मिक्स क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है कि जब हम खाते हैं तब मुंह में पानी आता है या फिर थूक निकलता है? तो हमारे सलाइवा में एक एंजाइम है जिसका नाम है अमाइलेस। अब ये अमाइलेस क्या करता है, हम जब रोटी चावल ये सब खाते हैं ना, तो आपको आपने ध्यान दिया होगा कि जब हम रोटी चबाते रहते हैं या फिर चावल चबाते रहते हैं तो आपको कुछ देर के बाद वो रोटी या चावल मीठा लगने लगता है, राइट, आपको स्वीट लगने लगता है। ऐसा क्यों होता है? तो आपके जो खाना है रोटी जो आप खा रहे हो या फिर चावल जो खा रहे हो उसके अंदर स्टार्च होता है। क्या होता है? स्टार्च होता है, राइट। Starch is present. अब ये अमाइलेस क्या करता है, उस स्टार्च को किसमें कन्वर्ट कर देता है? शुगर के अंदर, चीनी बना देता है वो। तो आपको उसकी वजह से क्या लगने लगता है, वो रोटी हो, ब्रेड हो या फिर राइस हो, आपको क्या लगने लगता है, मीठा लगने लगता है थोड़ा थोड़ा, राइट। तो अमाइलेस जो है वो क्या करता है, हमारे खाने के अंदर का जो स्टार्च होता है उसे शुगर में कन्वर्ट करता है, राइट। अब यहाँ पे हमने पूरा निवाला बना लिया, हमने उसको दांतों के बीच में क्रश करके सलाइवा से मिक्स करवा के स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट करवा के अब हम उसको गले से नीचे उतारेंगे। तो जब हम नीचे उतारेंगे तो पहली जगह कौन सी है वो जहाँ वो जाएगा, तो वो जाएगा फेरिंग्स में, राइट। एक ट्यूब लाइक हमारे मुंह के साथ एक ट्यूब कनेक्टेड होती है जिसका नाम क्या है, फेरिंग्स, राइट। अब फेरिंग्स के दो ओपनिंग होते हैं। हमारा जो फेरिंग्स है वो दो जगह खुलता है। एक जो वो खुलता है उसका नाम है ट्रैकिया। क्या नाम है? ट्रैकिया, जिसका दूसरा नाम आसान वर्ड्स में है हमारा विंड पाइप। क्या नाम है? W I N D wind, P I P E pipe. अब इसके नाम से हमें पता चल गया कि विंड मतलब हवा, हवा मतलब सांस से रिलेटेड है, राइट। तो हम सांस लेते हैं और बाहर छोड़ते हैं उससे रिलेटेड होगा। तो हाँ, ये जो ट्रैकिया है ना, ये हमारे बॉडी के अंदर गैस की इनवर्ड और आउटवर्ड को चेक करता है, राइट। अब ये जो फेरिंग्स है ना, जो एक साइड ट्रैकिया से रिलेटेड है और एक साइड कनेक्टेड है ईसोफेगस से। दूसरा नाम क्या है आपका टॉपिक का, ईसोफेगस। अब ये हमारे खाने को नीचे तक पहुंचाता है। अब देखो, मुंह में से ट्यूब एक निकल रही है, ये हमारा मुंह है, यहाँ से हमने खाना डाला, ट्यूब एक ही है। अब इसके दो हिस्से पड़ रहे हैं, एक ट्रैकिया है जो कि विंड है, हवा के लिए है, और ईसोफेगस है जो कि खाने के लिए है। तो खाना इसी के अंदर जाना चाहिए, लेकिन ये तो कॉमन रास्ता है, तो इस कॉमन रास्ते से खाना ट्रैकिया में ना जाए और सिर्फ इसोफेगस में जाए, इसको देखने के लिए कौन है वहाँ पे, तो एपिग्लोटिस है। क्या नाम है उसका? ये रहा एपिग्लोटिस। तो जब हम खाना खाते हैं, ये हमारे मुंह है, उसमें से खाना डाला, ये फेरिंग्स है, ठीक है, यहाँ पे इसोफेगस है, यहाँ पे ट्रैकिया है। तो जो एपिग्लोटिस है ना, वो ट्रैकिया के ऊपर आ जाएगा और उसको बंद कर देगा। तो खाना कहाँ जाएगा? सीधा इसोफेगस में जाएगा, राइट। अब जब ये एपिग्लोटिस फेरिंग्स को बंद करना भूल जाता है, जब ये एपिग्लोटिस उस विंड पाइप को बंद करना भूल जाता है, तो खाना जो है वो इसोफेगस की जगह पे विंड पाइप में चला जाता है। इसीलिए जब आप खाते हो कभी-कभी, राइट, तो आपको अचानक से खांसी आने लगती है, खाना गले में अटक जाता है, राइट। आपको पानी पीना पड़ता है उसको उतारने के लिए, आप कुछ बोल नहीं पाते हो थोड़ी देर, आपकी सांस अटक जाती है।
वो इसकी वजह से होता है कि खाना जो है वो गलत पाइप में घुस गया है। इसीलिए आपको बोला जाता है कि खाते खाते बात मत किया करो, क्योंकि आप एक साथ बहुत सारी चीज़ कर रहे हो, आपके हाथ मुंह में खाना डाल रहे हैं, आपका दिमाग बातों में लगा हुआ है, तो बॉडी को पता नहीं चलता है कि क्या करना है, इसोफेगस को खोल के रखना है या विंड पाइप को खोल के रखना है। तो खाना जो है वो कभी कभी कहाँ चला जाता है, विंड पाइप यानी कि ट्रैकिया में चला जाता है, और आपको अचानक से क्या आ जाता है, खांसी आ जाती है। आप खाना छोड़ देते हो, आप सांस नहीं ले पाते हो, थोड़ी देर के लिए आपका मुंह लाल हो जाता है, फिर पानी पीना पड़ता है, दो मिनट सांस लेनी पड़ती है, राइट। तो ये किसकी वजह से होता है कि एपिग्लोटिस जो है वो टाइम पे बंद नहीं हुआ ट्रैकिया के ऊपर, और खाना जो है वो इसोफेगस की जगह कहाँ पहुँच गया, विंड पाइप में पहुँच गया, राइट। आज का सेशन यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगले टॉपिक में मिलेंगे कि भाई ये जो खाना इसोफेगस से नीचे जाता है तब क्या होता है, कहाँ जाता है, वो डाइजेस्ट कैसे होता है, वो अगले वीडियो में देखेंगे, ताकि आपको ठीक से समझ में भी आए कि खाने की प्रोसेस कैसे कैसे होती है। अगर मैं एक साथ ही ले लूँगा तो आपको समझ में आएगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ तक आज का सेशन ख़त्म करते हैं। आप ये वीडियो दो तीन बार देखेंगे तो समझ में आ जाएगा, इतना कोई हार्ड है नहीं, सिर्फ वर्ड नए नए है इसलिए आपको लगेगा कि ये हार्ड है। बाकी अगर आप वर्ड याद रख लो तो रास्ता तो आपको आसानी से याद आ जाएगा। चार टिप्स, चार टाइप्स के टीथ होते हैं, ये ये काम करते हैं, राइट। चार दांत जो है वो काटने का काम करते हैं, चार दांत जो है वो फाड़ने का काम करते हैं, बाकी के जो अट्ठाईस या बीस दांत बचे वो ग्राइंड करने का काम करते हैं। उसके बाद टंग जो है वो ये तीन काम करती है। उसके बाद सलाइवरी ग्लैंड जो है वो सलाइवा निकाल के एमाइलेज के साथ मिक्स करके खाने में से स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट करता है, राइट। उसके बाद क्या होता है, ये एपिग्लोटिस का काम आता है कि भाई एपिग्लोटिस जो है वो विंड पाइप को बंद कर देगा और खाने को कहाँ पहुँचाएगा, इसोफेगस में पहुँचाएगा। यहाँ तक आज ख़त्म करते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। खाना जब आगे बढ़ता है हमारे पेट में, उसके बाद इंटेस्टाइन में, उसके बाद हमारे एनस से बॉडी के बाहर, यहाँ तक हम देखेंगे। तब तक वीडियो देखिए, होमवर्क करिए और मुझे होमवर्क भेजते रहिए। Stay home, stay safe, take care, good bye.